हेलो गाइस, मेरा नाम आरिफ और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel that guy Arif. यार आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ जो बहुत सारे कमेंट्स आए मुझे इसके बारे में बात करने के लिए कि किस तरह से आप अपने ब्रांच को चेंज कर सकते हो फ़र्स्ट ईयर के बाद। इसके बारे में आपसे कुछ बात करूँगा। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि किस तरह से अपने ब्रांच को चेंज करें ताकि कोई भी ब्रांच में एडमिशन हो जाए बीटेक में, उसके बाद अपने मनचाहा ब्रांच में हम अपना शिफ्ट हो सके। तो इसी के बारे में कुछ वीडियो बनाते हैं, आप सभी को बताते हैं किस तरह से ये प्रोसेस पूरा होता है। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा देखिएगा। अगर आपका भी कोई भी मनचाहा ब्रांच में एडमिशन नहीं होता लेकिन आप चाहते हैं अपने मनचाहा ब्रांच में पढ़ना, तो किस तरह से आप कर सकते हो उसके बारे में पूरा डिस्कस करेंगे। तो आप पूरी वीडियो को अच्छे से देखिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहला बात जो हम आपसे डिस्कस कर लेते हैं कि सबसे पहले आप जो भी college में पढ़ रहे हो, ये ज़रूरी नहीं कि आप IGIT SARANG में ही पढ़ रहे हो, ये आप कोई भी college में पढ़ रहे हो वहाँ पर ये रूल और रेगुलेशन लागू होते हैं। देखो गाइस, हर ब्रांच का अपना एक सीट कैपेसिटी होता है। अब सीट कैपेसिटी का मतलब ये नहीं है कि आपके ब्रांच में कितने तो डेस्क चेयर है, इससे कोई मैटर नहीं करता है। मैटर करता है कि आपके जो फैकल्टीज़ और आपके जो फैसिलिटीज़ जो प्रोवाइड किए जाएंगे, आपके जो लैब फैसिलिटीज़ जो प्रोवाइड किए जाएंगे, उसके हिसाब से कितने स्टूडेंट के लिए वो सही है, उसके हिसाब से डिसाइड किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे बात करूँ, गाइस थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो रहा होगा, बैकग्राउंड से नॉइज़ आ रहा होगा, उसके लिए माफ़ी मांगता हूँ यार, ये मेरे को रूम को थोड़ा सा साउंड प्रूफ बनाना ही पड़ेगा, उसके अभी थोड़ा सा एडजस्ट कर लो। तो गाइस जैसे कि समझ लो आप फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लेते हो, कोई भी college में लेते हो, तो आपका एक पर्टिकुलर सीट होता है ना कि मैकेनिकल में सौ सीटें हैं, किस केमिकल में सौ सीट है, सीएस में सौ सीट है, इस तरह से हर college का एक अपना अपना सीट नंबर होता है कि इतने सारे बच्चे ही का एडमिशन होगा। तो गाइस क्या होता है ना, computer science हो गया, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, कोई भी ब्रांच में अगर समझो जितने सीट है उतने बच्चे का एडमिशन नहीं होता, तो उतने सारे सीट बच जाते हैं। अब जब उतने सारे सीट बच जाते हैं, प्लस एडिशनल उसमें कुछ सीटों को और रखा जाता है। मानो कि केमिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और कंप्यूटर में चार चार सीट एक्स्ट्रा रखा गया। तो क्या होता है गाइस, जब आप फ़र्स्ट ईयर का अपना एग्ज़ाम देते हो ना, फ़र्स्ट ईयर का एग्ज़ाम देने के बाद आपके पास एक नोटिफिकेशन आता है college की तरफ से। college की तरफ से नोटिफिकेशन में ये लिखा रहता है गाइस कि जिसको जिसको अपने ब्रांच को चेंज करना है वो सब ये फॉर्म को फिलअप करो। एक फॉर्म मिलता है college की तरफ से, हर college में मिलता है गाइस, सिर्फ ये मैं बात IGIT का नहीं कर रहा हूँ, हर college में एक फॉर्म मिलता है। जो फॉर्म का फिलअप करोगे, आपका करंट सेमेस्टर का आपको सीजीपीए है उसमें डालना है और उसके बाद आपको अपना मनचाहा ब्रांच मिल जाएगा। अब गाइस इतना आसान नहीं है, मैं आपको ठीक से बता रहा हूँ, अब सुनो। देखो यार, इसका कंपटीशन तो बहुत हाई रहता है, हर इंसान को अपना मनचाहा ब्रांच में पढ़ना। ज़्यादातर लोगों का सपना होता है कि मैं सीएस में पढ़ूँ, लेकिन मेरा मुझे ऐसा बेनिफिट नहीं लगता सीएस में पढ़ने का, because बिना सीएस के भी आप सीएस का जॉब पा सकते हो, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो अब कोई भी ब्रांच में आपको जाना, फॉर एग्जांपल समझो आप केमिकल ब्रांच से हो या फिर कोई लोअर ब्रांच मेटलर्जी से हो और आपको पढ़ना है, इलेक्ट्रिकल में पढ़ना है, सिविल में पढ़ना है, मैकेनिकल में पढ़ना, तो आप क्या करोगे? सबसे पहले तो आपको एग्ज़ाम लिखना है बहुत अच्छे से। बहुत अच्छे से एग्ज़ाम लिखने के बाद आपका क्या आएगा, मार्क्स शीट आ जाएगा फर्स्ट सेमेस्टर का। एक बार आपका फर्स्ट सेमेस्टर का मार्कशीट आ जाता है तो क्या होता है ना, आपका जैसे आप सेकंड ईयर में जाओगे, फर्स्ट सेमेस्टर का ही मार्कशीट काम करता है। देखो यार, सेकंड सेमेस्टर का मार्कशीट काम में नहीं आता, क्योंकि आपका जब आप सेकंड ईयर में चल जाओगे तब तक आपको सेकंड सेमेस्टर का मार्कशीट आएगा ही नहीं, तब तक बनेगा ही नहीं। तो फर्स्ट सेमेस्टर का marksheet is the most important ना। तो फर्स्ट सेमेस्टर का मार्कशीट आपने लेना है, लेने के बाद वहाँ पर ही देखना क्या सी जी पी आपका आया है, एस जी पी क्या आया है, उसके हिसाब से आपको फॉर्म फिलअप करना है और अपना मन चाहा ब्रांच जो आपको चाहिए चॉइस के हिसाब से आपको ऑप्शन मिलता है कि फर्स्ट प्रेफरेंस आप किसको देना चाहोगे, सेकंड प्रेफरेंस आप कौन से ब्रांच को देना चाहोगे। इस तरह से आपने फॉर्म को फिलअप किए, करने का उसको सबमिट कर दिया। उसके बाद गाइस college ये डिसाइड करेगा, आपका एडमिनिस्ट्रेशन ये डिसाइड करेगा कि आपके मार्क्स के हिसाब से आपको ब्रांच मिलेगा कि नहीं, क्योंकि सबको अपने मार्क्स के हिसाब से ब्रांच मिलेगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जैसे मानो किसी का 9.3 सी जी पी आया, आपका 9.21 सी जी पी आया और किसी का 8.8 सी जी पी आया। अब आप तीनों में से आप खुद डिसाइड करो, अगर computer science के लिए तीनों ने अप्लाई किया तो किसको computer science मिलेगा? ऑब्वियस सा बात है, जिसने 9.3 सी जी पी लाया उसी को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सबसे हाईएस्ट सी जी पी लाना है। तो गाइस सबसे ज़्यादा सी जी पी आप जितना लाओगे उतना आपके लिए फ़ायदा है। अब गाइस ज़्यादा सी जी पी लाना आसान बात भी तो नहीं है, तो इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा कि आपको किस तरह से आप पढ़ो कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका 9 के ऊपर सी जी पी आएगा। इसमें अपने बारे में एग्जांपल देता हूँ, मेरा 9.4 सी जी पी था फर्स्ट सेमेस्टर में और वही सी जी पी अभी भी चल रहा है मेरा, मतलब कंटिन्यूसली 9.3, 9.4, 8.97 इस तरह से मेरा सी जी पी रख रहा है। तो किस तरह से मैं पढ़ता हूँ, किस तरह से मैं अपनी प्रिपरेशन करता हूँ जो मेरे इतना अच्छा सी जी पी आता है, और आप सभी का भी अच्छा सी जी पी आ सकता है। 9 के ऊपर आप तो नॉर्मली सी जी पी रख लोगे, लेकिन थोड़े सारे टिप्स और ट्रिक्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे, अच्छे से किस ढंग से पढ़ाई करनी है उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा ताकि आपका फर्स्ट सेमेस्टर में बहुत अच्छा सी जी पी आए। तो उस वीडियो का इंतज़ार करना। तो आपको मैं प्रोसेस बता दिया किस तरह से आप अपने फर्स्ट सेमेस्टर का मार्क्स लाओगे और किस तरह से आपको BRANCH CHANGE हो सकता है, वो college की तरफ से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लेकिन आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप प्रिपरेशन करोगे ताकि 9 के ऊपर सी जी पी आपका डेफिनेटली 110% आएगा। तो इस वीडियो को ज़रूर देखना, आने वाले समय में वीडियो बनाऊंगा, हो सकता है 2-3 दिन में वाला वीडियो मैं अपलोड कर दूँ ताकि आप पहले से ही प्रिपेयर्ड होकर रहो। तो गाइस इस वीडियो के लिए बस इतना ही। बहुत लोगों ने कमेंट किया था इसलिए मैं इसके ऊपर वीडियो बनाया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें, और जो भी मेरे मित्र हैं, जो भी मेरे दोस्त हैं जो ये वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको और कोई भी डाउट है, कोई और टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ, अगर आपको ऐसा लगता है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, तो मैं उसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाऊँगा। तब तक के लिए मिलते हैं एक और फ्रेश और अमेजिंग वीडियो के साथ। तो अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, जय हिंद एंड वंदे मातरम।